Welcome back to my channel, एक नए वीडियो के साथ, आज हम देखने वाले हैं कि आप एक logo कैसे बना सकते हो, within 2 और 3 मिनिट्स में, यह logo हम डिजाइन करने वाले है, mid journey में, mid journey एक AI टूल है, अगर आपको mid journey पता नहीं है, तो आप मेरा previous वीडियो दोखेगे, तो पता चल जाएगे कि कौन से कौ mid journey में और logo design कैसे design होगा, so logo design करने के लिए हम यूज करने वाले सबसे advanced tool, वो है mid journey, mid journey एक AI tool है, जिसमें आप prompt यूज करके, 3D graphics, logos, mockups और बहुत सारे imagination, imaginative characters आप design कर सकते हो, लेकिन हम आज करने वाले logo design, so let's check it out, कैसे mid journey काम करता है, logo designing के लिए, और बहुत creative options हम select करेंगे, logo designing के लिए, so mid journey में पहले आप अपना account create करिए, direct google से आप connect कर सकते हो, और उसके बाद sign in करने के बाद, वो आपको invite करेगा discord में, एक बार वो login कर दोगे अब उसके राद, तो आपके पास एक नई screen आ जाएगी, वो है discord, discord basically कैसे एक server होता है, जिसमें ये 3-4 rooms होते हैं newbies के, तो हम free account use कर रहे हैं, तो इसमें आप देखो कि बहुत से creative images यहाँ पर use हो रहे है, यह सारे चीज़े कैसे होता है, इसमें prompt होता है, जैसे कि a back view photo of an alien singing to humans, ये करने के बाद ये generate कर देता है, तो अभी हम, मैंने already prompt, और एक example देखी, है पे creative medical logo, किसी ने design किया, है, तो वैसे मैंने बहुत सारे prompt बना के यहाँ पर रखे है, जैसे कि restaurant website के लिए ये prompt है, तो पहले हम start करते हैं इसके साथ, अब जब भी use करोगे, mid journey, उसमें आपको ये prompt यूज करना है, imagine, imagine लिखने के बाद, prompt करिए, और उसके अंदर आप text दा लिए, अब जितना चाहिए creative हो सकते हो, आप comma डालिए, comma डालने के बाद आपको सारे चीज़ें मिलेगे, अभी ये restaurant के लिए है, तो मैं, restaurant specific mention करूँगा इसके अंदर, तो ये creative, तो ये सारे mention करने के बाद prompts उसके बाद अब आप करिए, enter, enter करने के बाद, आपका जो text enter किया है, इसका जो mid journey का जो discord engine है, वो run होगा, वो run होने के बाद, 100 person होने के बाद, आपको logo दिखे के exactly कैसे logo design हुए, तो फिलाल आप देख सकते, यहाँ पे हैं, अपना prompt है, तो यह prompt आपको दिखाएगा, तो यहाँ पे, इस minimalist cocktail ball illustration, black background, restaurant creative, तो यह जो logo है हमने create किया, उसके बाद आप देखोगे, यह logo हमें generate मिला है, तो generate होने के बाद आप देखोगे, यह logo को आप, open in image करोगे, तो यह logo हमारा ready है, तो यह एकदम unique logo है, अभी आप इसमें भी ऐसे changes करते हो, अगर आपको background different चाहिए, वाइड background में logo चाहिए, तो यह सारे option आप डाल सकते हो, उसमें logo designing के लिए, next, logo हम और एक देखेंगे, वह है shipping company का, shipping company के लिए, आप यह use करेंगे, फिर से वही, imagine, prompt, copy कर दिया, उसमें आप लिखिये, फिर, white background करेंगे, white background, shipping, logo, चीक है, right click करके, अब फिर से save करेंगे, देखे, अभी यह जो logo है, यह logo है, यह shipping है, तो यह shipping का जो logo है, एकदम creative है, इसमें आपको अगर कुछ edit करना है, color changes करना है, उसके लिए फिर से आप command prompt डाल के, वो logo edit कर सकते हैं, prompt, tech channel का logo, और देखते हैं, कैसा होगा, server engine start हो चुका है, 100% के लिए हम वेट कर रहे हैं, आपको अगर और tools देखने हैं, tools, जिससे, आप, content writing, web designing, mock-up designing, UI, UX, यह सारे जीज़े, आप creative, अगर आपको कुछ चाहिए, तो इसमें बना सकते हो, तो यहाँ पर देखिए, हमने जो prompt डाला है, उस prompt से, हम logo design कर रहे हैं, 100% होने के बाद, आप देखोगे, उसकी exactly quality case ही है, तो यह रहा हमारा next logo, तो यह सारे logos यहाँ पर है, और आप जैसे, जितने prompt creative हो गया, आप जितने words properly use को रहेगे, वैसे logos आपके design हो गये, एक और एक bonus tool map को दिखाऊंगा, lexica.art, तो इसमें भी आप prompt यूज करके, logo design कर सकते हो, जैसे के यह prompt है, एक car company का logo हम design करेंगे, graffiti style, तो लेट सर्च, को एक, दो, तीन, चार, पाच options है, आप scroll करोगे तो आपको और भी बहुत सारे options, लोगों को मिल जाएगे, आपे, अब यह generate में भी जाओगे, तो यहाँ पे भी आप अलग-अलग options डाल सकते हो, जैसे के, shipping company, logo, white background, red font, abstract, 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 3D, so generate करें, यह generate, जैसे हो जाएगा वैसे आपको बहुत आप्शन मिलेगा, कितने सारे options हमें मिल जगा है, तो यह लोगों के लिए best option है, यह use कर सकते, यह use कर सकते हैं, यह use कर सकते, जितने भी creative prompts आप text enter करोगे, उतने results आपको अच्छे मिलेगे, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए, मैं और बहुत से AI related वीडियो लेके आऊंगा, और मैं आपको सब को बता हुआ कि कोई कौन से नए AI tools अवेलेबल है मार्केट में, और उसको यूज करके आप अपनी केसे काम में productivity बढ़ा सकते हो, तो प्लीज लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए, तैंक्स वरो मॉच्छ